हलो दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में आज का वीडियो भी बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है तो इसको भी एंड तक जरूर देखना क्योंकि आज की इस वीडियो का टॉपिक है फैब 2023 वाले डीनेस के बारे में आप सबसे पहले में आपको नोटिफिक के लिए अपलाए करते हैं तो उनके लिए ये वीडियो है कि क्या चेंजे इस बार जो है प्रोसीजर में आप लोगों के लिया है तो ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही जादा जरूरी है और उसी वज़ास से इस वीडियो को पूरा देखना बहुत जादा इंप अब February में मतलब Colleges शूरू होते हैं और जनरली August में शूरू होते हैं अब होता क्या है इन चीज़ों के लिए February जो होता है वो सिर्फ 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 DNS के लिए होता है और जनरली जो August पिरियोड होता है वो तीनों के लिए होता है यानि की B.Tech Marine Engineering, B.Sc. Nautical Science तो बहुत सारे लोग जो इनको DNS करना होता है उनको August वाला टाइम सही नहीं लगता उनको स्केडियूल में उनके सही नहीं बैठता है उनके करीगुलम में सही नहीं रहता है वो तो उस वजह से वो जो है February के लिए उप्ट करता है जो कि बिलकुल एक सही डिसिजि़न है लेकि हर बार उस चीज को करने के लिए यानि कि अगर आपको February में अगर आपको February वाले पैच के लिए अगर आपको अपलाई करना है DNS में तो उसका भी एक प्रोसीजि़र होता था उसका प्रोसीजि़र यह होता था कि December में हर साल एक और IMU CET होता था जिया IMU CET दो बार होता था दिसेंबर में भी IMU CET होता था अब दिसेंबर वाला IMU CET कौन लोग दे सकते थे दिसेंबर वाला IMU CET सिर्फ वही लोग दे सकते थे जिनको February में जो है admission लेना है यानि कि February में उनको colleges start करने अपने दिसेंबर में आपको अलग से देना पड़ता था था तो अगर आप वह IMU CET क्लियर करते थे तो उसके बाद में जो आप है कंपनी की sponsorship forms पर देते थे कंपनी की sponsorship exams देते थे प्लस आप बहुत सारे colleges के लिए जो है अपलाई करते थे उनकी counselling के लिए अपलाई करते थे आप वहाँ पर जाकर admissions लेते थे उन colleges में तो यह सारी चीज़े आपको जो है करनी होती थी उन टाइम पर लेकिन अब क्या हो गया है अब थोड़ा सा procedure जो ह हो गया है जो दिसेंबर में आपको अलग से IMU-CET देना परता था उस exam के लिए यानि February में एडमिशन लेने के लिए वो अब जो है कैंसल हो चुका है अब आपको IMU-CET यही वाला जो मे जून में होता IMU-CET वही IMU-CET के basis पे आपको जो है एडमिशन दिया जाएगा February वाल में अपनी पड़ाई स्टार्ट करूँगा मैं तो नवेंबर में अपनी पड़ाई स्टार्ट करूँगा क्योंकि मुझे तो फैब वाले बहच में जाना है तो वह तिंकिंग आपको बदलने पड़ेगी आपको इसी IMU-CET के लिए जो है प्रिपेर करना पड़ेगा जिया कर सकते हैं फर्स लिंक के दिस्क्रिप्शन में उसके अंदर आपको स्टार्टिंग से लेके एंड तक हर एक सब्जेक के हर एक डिटेल क्वेशन विद आंसर आपको मिल जाएंगे ताकि आपको बहुत जादा है एक्जाम देने में और बेसिकली उसके अंदर तो सब कुछ है या आपके लिए हर एक क्वेशन का अंसर वहीं पर देकर रखा है तो वह बहुत जादा आपको हेल्प करने वाली है तो अगर आपको IMU-CET की प्रिपरेशन करनी है आप अगर इंटरस्टेड हैं DNS बैच के लिए फेबरुरी वाले बैच के लिए तो इस वाले IMU-CET की प में होने वाला है उसकी प्रिपरेशन के लिए हल्प चाहिए तो अगर फिर्स लिंक है डिस्क्रिप्शन में ये इबुक का लेकिन आपको इसी IMU-CET पर फोकस करना सबस्यादा ज़रूरी है आप डिसेमर वालों पर फोकस नहीं गर सकते हैं उसमें जनरली हम बात करते हैं क मैंने जैसा की बताया कि DNS के लिए ही होता है सिर्फ वो तो उसमें आपको कंपनी के स्पॉंसर्शिप के लिए भी साथ ही में आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी जिया क्योंकि जो कंपनी बार IMU-CET की रैंक के अकॉर्डिंग जो हैं अपने इंटर्व्यूज लेती हैं और अगर आपके IMU-CET के वर्टिकुलर रैंक नहीं है तो काफी साथ जादा जो कंपनी हैं वो आपको लेंगी भी नहीं अपने इंटर्व्यू तो रैंक लाना तो IMU-CET में अच्छी रैंक लाना बहुत जादा इंपॉर्टेंट है और उसके बाद आपको कंपनी का रिट खृदिए अपनुसलों को सुद्टिए आपके स्टीम nutrition अच्पकी का रिटीमिन म्डिनर जोजडीए हम करें के लाना तक और य्यॐन को साथि जाप थैरा जिए मांग निक कंपनी का इसी एरा उनका एक अपनी क्या आपक जो wr incidental में रहते हैं सर्फ उन लोगों को हम जितनी अच्छी रेंक लाइंग रहेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है, उतना ही आप Eligible होंगे, जादा companies के लिए exam देपाएंगे आप तो सबसे पहला, पूरा पूरा फोकस कर दो मुझे लगता है, आप लोगों को बहुत जादा लोगों को जो February 2.1 के लिए अभी तक आप लोग इस ब्रहम में जी रहे हो इस ब्रहम से आपको निकालना पड़ेगा तो टाइम अभी कम है आपके पास आपको पहले से पता होता तो आप शायद पहले से प्रिपरेशन करना शुरू कर देते क्योंकि अभी आपके पास कम टाइम है तो अभी आज ही से आप अपनी preparation करना स्टार्ट करो क्योंकि अगर rank कम आ गई तो आपको एक अच्छा college नहीं मिलेगा आपको एक अच्छी company नहीं मिलेगी अगर आप और साथी में जैसा कि मैंने बता है सिर्फ और सिर्फ DNS के लिए हैं इसका मतलब आप sponsorship की preparation भी करेंगे sponsorship की preparation में अगर आपको कोई भी डाउट है आप ये वाले वीडियो को देखिए मैं आई section में मैंने एक वीडियो लगा कर रखा है वहाँ पर आई पचा कर क्लिक कीजिए आपको वीडियो मिलेगा उस वीडियो को आप अच्छे से देखिए तो आपको पता चलेगा की sponsorship के return exam को कैसे clear करते है और जहां तक बात है अगर आपको completely जानना है starting से लेके end तक मतलब IMU-CET sponsorship का return और क्या-क्या नहीं मतलब sponsorship का interview interview के हर एक question उन सब के questions के answers और वो answers को कैसे देना है वो सब कुछ मतलब A to Z अगर चाहिए तो हमारी training को जो है चैक आउट कर सकते है description में second link उसमें देख कर रखा है उस training से आपको बहुत ही ज़्यादा help होने वाली है मतलब उसमें तो आपको सब कुछ ही पता चल जाएगा और आप जाके और इंटव्यू क्लियर भी कर देंगे अलग-अलग companies के नाम दे कर रखे है कौन सी company का form कैसे बरना है बहुत सारे लोगों को तो यह doubt हो जाता है कि companies के form आते कहाँ पर है भरते कैसे है लगातार पता कैसे चलता है कि companies के form आगए क्योंकि YouTube वीडियो पर तो सब कुछ होता नहीं है कोई company आपने कभी भी form निकाल लेती है और उसके बाद लोगों को पता ही नहीं चलता और form जाने के बाद पता चलता है कि अरे यार, form चला गया हर एक चीज उसके अंदर देके रखे है कैसे आपको approach करना है क्योंकि क्या होता है कि लोगों को पता भी नहीं होता है कि उनको यह वाला IMUCT की प्रिपरेशन करनी है और आपका टाइम निकल जाएगा एक बार अगर यह वाला IMUCT खतम हो गया तो उसके बाद आप क्या वरोगे आप फेबूरी वाले पैच में जा ही नहीं पाऊगे आप किसी ऐसे कॉलेज में अंड आप हो जाओगे जो कि आपको बिना IMUCT के रैंक के और फिर वैसे कॉलेज जिसे तो आपको पता ही है कि आपका प्लेस्मेंट का भी क्या सिनेरियों लेने वाला है जब आप एडमिशन लेने जाएंगे अब तब आपसे बड़े-बड़े वादे कर दिये जाएंगे लेकिन एक्चुली में वाँ पर होता ऐसा कुछ भी नहीं है तो IMUCT दें उसके अंदर एक बहुत अच्छी रैंक लाएं उसके बाद एक बहुत अच्छी कंपनी में स्पॉंसर्शिप लें और फिर एक कॉलेज में जाओ तो आपका करियर फिर आप मान सकते हो कि आपका करियर सेट है अगर आपके पास यह सारी चीज़ नहीं है तो यह सारी चीज़ों को ध्यान में रखो इसी तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन करो अगर प्रिपरेशन के बीच में कोई भी आपको डाउट आता है तो कोमेंट सक्षन हमेले हमेशा अपन है जाक कर कॉमेंट करो हमारे बहुत सारे वीडियो को भी चेक आउट करो चैनल में जाकर इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट है तो वापसे हमा कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आप लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करो और उसके बाद जो सब्सक्राइब का बटन है उसको बहुत जरूरी है और नोटिफिकेशन आइकन पर भी क्लिक करना बहुत जरूरी है ऐसे ही एक और वीडियो लेकर मिलूंगा आपसे जल्दी अभी के लिए इतना ही गुड़ बाई